तो नमस्कार दोस्तों, मैं Deepak Nagar, Deepak Economics के इस चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि सब लोग स्वस्थ होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। तो दोस्तों इस चैनल पर हम डिस्कस करते हैं economics के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट जो डेली न्यूज़पेपर में आते हैं, उसको हम यहाँ पर डेली डिस्कस करते हैं। जो हमारा daily economy news का प्लेलिस्ट है, आप उसमें आराम से पुराना भी वीडियो जाके देख सकते हैं। तो सबसे पहले तो आज दोस्तों है नौ अगस्त, nine August world tribal day है, बेसिकली विश्व आदिवासी दिवस। सभी दोस्तों को विश्व आदिवासी दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं मेरी तरफ से। दोस्तों हम आज बढ़ेंगे हमारी न्यूज़ की तरफ, जो आज का न्यूज़पेपर है बेसिकली नौ अगस्त। मैंने आप, आपको बहुत बार बता रखा है कि हम यहाँ पर इकोनॉमिक टाइम्स जो न्यूज़ आती है इकोनॉमी की, उसको डिस्कस करते हैं। वो इसलिए करते हैं क्योंकि सबसे अच्छा न्यूज़पेपर या फिर न्यूज़ में सबसे अच्छा इकोनॉमिक टाइम्स का न्यूज़ ही आता है दोस्तों। काफ़ी अच्छी न्यूज़ इसमें इकोनॉमी की आती है। तो सबसे पहले आप न्यूज़ पढ़े, unclaimed deposit of rupee, unclaimed deposit of rupee 48,000 crore transfer to depositor education and awareness fund. तो इस न्यूज में ये कहा गया है कि जो अनक्लेम्ड डिपॉजिट है ना, ऐसा डिपॉजिट जिसका कोई धनी दौरी नहीं है, किसी ने bank में पैसा जमा किया भूल गया या उसकी डेथ होगी किसी रीजन से, लेकिन तो अब उसका पैसा कोई क्लेम करने वाला ही नहीं है, कोई उसका लीगल here he नहीं है, तो ऐसा पैसा क्या होता है, ऐसा पैसा bank के पास पड़ा रहता है। तो ऐसा अनक्लेम्ड डिपॉजिट को बाद में लगभग कुछ रूल है आरबीआई का, उसके बाद आरबीआई के एक फंड होता है दोस्तों, depositor education and awareness fund, इसमें bank ट्रांसफर कर देते हैं। तो ये न्यूज ये कहना चाहती है कि ऐसे कितना था, 48,000 करोड़। सोचो आप कितनी बड़ी अमाउंट है, लगभग पिछले 10-12 साल से 48,000 करोड़ रुपए बैंकों ने आरबीआई के इस अकाउंट में ट्रांसफर कर दिए। तो आज पूरा इसका हम एनालिसिस करेंगे कि ये जो डिपॉजिट एजुकेशन अवेयरनेस फंड क्या होता है, इसमें कब पैसा ट्रांसफर करते हैं bank, bank और क्या वापस इस पैसे को क्लेम कर सकते हैं क्या। सपोज करो 20 साल बाद मुझे सपना आया अचानक से कि मेरा तो उस bank में इतना पैसा जमा था, लेकिन bank ने तो आरबीआई को ट्रांसफर कर दिया, तो क्या मैं उसको वापस रिक्लेम कर सकता हूँ क्या? सब कुछ जानेंगे दोस्तों, केवल एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ही नहीं, आम जनता के लिए, कॉमन मैन के लिए भी दोस्तों ये न्यूज़ जानना बहुत जरूरी है इसके बारे में, ताकि वो निजी जिंदगी में इसका इस्तेमाल कर सके। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं दोस्तों, ये देख सकते हैं डीप स्कीम। सबसे पहले तो मैं आपको कुछ बताना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मुझे बताओ bank का क्या काम होता है। तो दोस्तों bank का दो ही काम होते हैं, ये जो संस्था ये दो काम करता है उसको bank कहते हैं। सबसे पहले तो bank डिपॉजिट लेता है, ठीक है, किस लिए लेता है, ताकि वो लोन दिया दे सके। bank के दो काम होते हैं, सबसे पहले कॉमन मैन या बिजनेसमैन जो भी पैसा डिपॉजिट करना चाहे उसे डिपॉजिट लेता है, फिर उसको लोन देता है। अब दोस्तों डिपॉजिट दो प्रकार के होते हैं। अगर आपने bank में पैसा जमा करने गए होंगे तो दो तरह से कर सकते हो। एक तो ये जो सिंपल डिपॉजिट होगी, कभी भी इच्छा मर्जी पड़े तब निकाल सकते हो। ऐसे दोस्त ऐसे डिपॉजिट को डिमांड डिपॉजिट कहते हैं। जब मेरी मर्जी हो, जब मैं डिमांड करूं तब मुझे पैसा मिल जाए तो हम उसके डिमांड डिपॉजिट कहते हैं। इसके दो एग्जाम्पल होते हैं, एक तो करंट अकाउंट।
करंट अकाउंट जो बिजनेसमैन होते हैं ना, जिनका दिन में बहुत बार ट्रांजेक्शन होता है, कोई बड़ा शॉपकीपर है, ऐसे लोग bank में खोलते हैं। दिन में इसमें कोई प्रतिबंध नहीं होता, दिन में कितनी बार ट्रांजेक्शन करो। लेकिन एक दोस्तों होता है सेविंग अकाउंट, जो आप और मैं कई गवर्नमेंट एम्प्लॉय जो जॉब करते हैं वो सब सेविंग अकाउंट रखते हैं। सेविंग अकाउंट इसमें थोड़ा लिमिटेशन होती है, लेकिन फिर भी आपकी जब मर्जी पड़े तब आप पैसा निकाल सकते हो। जब जिस दिन चाहे bank में गए, ब्रांच में गए, पैसा निकाल लिए। जब मन हुआ रात को बारह बजे भी हो, एटीएम लेके गए, क्या किया, एटीएम का मशीन से पैसा निकाल ले। तो कभी कोई प्रतिबंध नहीं है, जब मेरी डिमांड है, जब मेरी इच्छा है, तब मैं इसको पैसा निकाल सकता हूँ। लेकिन दोस्तों एक डिपॉजिट होती है टाइम डिपॉजिट। ये टाइम डिपॉजिट में क्या होता है, मैं जब इच्छा पड़े तब नहीं निकाल सकता पैसा। बेसिकली मैं एक टाइम के लिए पैसा जमा कर रहा हूँ। इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल होता है फिक्स डिपॉजिट, जिसको आप लोग क्या कहते हैं, एफडी कहते हैं ना। दो साल के लिए, तीन साल के लिए, चार साल के लिए, पांच साल के लिए कर सकते हैं। पर एफडी को मैं जब चाहूँ तब पैसा नहीं निकाल सकता। रात को बारह बजे मुझे सपना आया पैसा निकालूं तो नहीं निकाल सकते भाई। एफडी तो पाँच साल के लिए होती है तो पाँच साल बाद ही पैसा मिलेगा। पहले निकलाओगे तो पेनल्टी लगेगी, वो भी bank के उस पर क्या बोलता है, विवेक पे डिपेंड करता है कि वो क्या करता है इसमें। तो ऐसा ही एक और होता है आरडी, रिकरिंग डिपॉजिट। ये आरडी दोस्तों इसमें क्या होता है, हर महीने पैसा जमा होता है। जैसे हर महीने मैं पाँच सौ रुपये जमा कर रहा हूँ bank में, फिर पाँच साल बाद, दस साल बाद, बीस साल बाद एक मोटे अमाउंट मिलेगी, तो उसको कहते हैं आरडी कहते हैं। हर महीने पैसा जमा करते हैं bank में। तो ये दो तरह के bank में अकाउंट हो गया, डिपॉजिट अकाउंट, डिपॉजिट जो डिमांड डिपॉजिट है और टाइम डिपॉजिट है, जिसके एग्जाम्पल है करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, और जो टाइम डिपॉजिट का एग्जाम्पल होता है वो होता है फिक्स डिपॉजिट, एफडी और आरडी। ठीक है बात यहाँ तक। अब सपोज करो ये ए पर्सन है, ए पर्सन किसी bank में गया, सपोज करो bank का नाम था एक्स, इसने इसको क्या किया, एक सेविंग अकाउंट खुलाया, ठीक है, और इसमें एक लाख रुपए डिपॉजिट कर दिया। तो अगर या फिर इसने है ना एक एफडी कराई, कितने साल के लिए, दो साल के लिए कराई सपोज करो, वो एक लाख रुपए की। अब ये इस पर्सन ने एक लाख रुपए के bank में डिपॉजिट करा दिए, लेकिन अगर सपोज करो ये पर्सन दो साल तक इसको ट्रांजेक्शन नहीं करता तो bank इस अकाउंट को क्या कर देता है, इनएक्टिव कर देता है। दो साल तक, टू ईयर तक ट्रांजेक्शन नहीं हो तो bank इस अकाउंट को क्या कर देता है, इस अकाउंट को bank डोरमेंट कर देता है। कहता है ना डोरमेंट हो गया मेरा अकाउंट तो, या इनएक्टिवेट हो गया, इनएक्टिव हो गया, असक्रिय हो गया दोस्तों। अब आप इससे पैसा नहीं निकाल सकते। अगर आपको पैसा निकालने हैं तो आप वापस क्या करो, डॉक्यूमेंट जमा करके इस अकाउंट को रीएक्टिवेट करना पड़ेगा। आप में से कई दोस्त ऐसे होंगे जिनका bank अकाउंट डोरमेंट हो गया होगा। कई बार हमारे पास दो तीन अकाउंट होते हैं, एक अकाउंट से हम ट्रांजेक्शन करते हैं, बाकी से नहीं करते, लेकिन दो तीन साल बाद जब कभी उस अकाउंट के काम पड़ता है तो पता चलता है कि वो अकाउंट डोरमेंट हो गया, फिर वापस से हमको उसको डॉक्यूमेंट जमा करके एक्टिवेट कराना पड़ता है। तो अगर दो साल तक कोई ट्रांजेक्शन ना हो तो bank क्या करते हैं, उसको डोरमेंट कर देते हैं, इनएक्टिवेट कर देते हैं। ऐसे दोस्तों एफडी में दो साल बाद इसको सब पैसा मिलना था, अब ये फिर इसके दो साल तक लेने नहीं गया, यहाँ भी दो साल का नियम है। जिस दिन सपोज करो एफडी मैच्योर होगी, अब पूरा पैसा लेने का टाइम आ गया, लेकिन दो साल तक गए नहीं, या फिर अगर वो एफडी ऑटो रिन्यूएबल नहीं है, एक तो ये संभावना है कि कई बार जैसे हम एफडी कराते हैं ना तो ऑटो रिन्यू का ऑप्शन रहता है कि तीन साल तक मैं एफडी करा रहा हूँ, अगर तीन साल बाद में पैसा नहीं निकालो तो इसको ऑटो रिन्यू कर देना, मतलब जितना पैसा है उसका दोबारा एफडी कर देना तीन साल के लिए। लेकिन जनरली ऑटो रिन्यू कोई कराता नहीं है। तो अगर सपोज करो दो साल तक मेच्योर होने के बाद पैसा लेना नहीं गया तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, डोरमेंट हो जाएगा, ठीक है। अभी डोरमेंट हो जाता है इसका मतलब नहीं पैसा डूब गया आपका, पैसा उसके आपके अकाउंट में bank के पास जमा है। अब आपको क्या करना पड़ेगा, दोबारा डॉक्यूमेंट जमा करके उसको एक्टिवेट करना पड़ेगा, तब फिर आप उसमें ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। ऐसे दोस्तों अगर सपोज को दस साल तक नहीं आया, टेन ईयर तक नहीं आया, कई बार किसी की डेथ होगी, एक और यहाँ पर एक और कंसेप्ट समझ लो नॉमिनी का। जब भी हम bank अकाउंट में जाते हैं तो हम एक नॉमिनी का नाम भरते हैं जो मेरा रिलेटिव हो, ताकि अगर मुझे कुछ हो जाए इन केस तो वो मेरे बाद वो पैसा किसको मिले, तो वो नॉमिनी को मिलता है। वो चाहे शेयर मार्केट में हम ट्रेडिंग करें वहाँ भी होता है, वो बैंकिंग में भी होता है, वो इंश्योरेंस में भी होता है, चाहे गवर्नमेंट एम्प्लॉय सब जो पेंशन वगैरह का होता है, सब जगह नॉमिनी का नाम होता है कि भाई मेरे बाद ये पैसा किसको मिले। तो अगर कोई बिना नॉमिनी के डेथ हो गया तो आप bank वाला किसको ढूंढेंगे। तो ऐसी स्थिति में अगर दस साल तक भी कोई पैसा लेना नहीं आया दोस्तों, अगर दोस्तों दस साल तक भी पैसा लेना नहीं आया तब क्या होगा, अगर दस साल तक भी पैसा लेना नहीं आता ना, तब bank उसको मान लेता है क्या, अनक्लेम्ड डिपॉजिट है, ठीक है। अनक्लेम्ड डिपॉजिट है मतलब ऐसा जमा है इसको कोई क्लेम ही नहीं कर रहा, कोई लेने वाला नहीं है, कोई धनी दोरी नहीं है ऐसे पैसे का, तो इसको क्या कहते हैं, अनक्लेम्ड डिपॉजिट। अब इस अनक्लेम्ड डिपॉजिट दस साल तक bank के पास पैसा पड़ा है, कोई लेने नहीं आ रहा, कोई पूछने नहीं आ रहा, तो उसका भी bank क्या करे। तो दोस्तों फिर यहाँ पर आता है एक बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट। आप सबने सुना होगा बैंकिंग के संबंध में सबसे बड़ा पावरफुल कानून कौन सा है, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 है। सारा बैंकिंग का जितना भी काम होता है ना मोटा मोटी, ये सब ही बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 के तहत ही होता है। इसका एक सेक्शन है, सेक्शन 26 है, ये सेक्शन याद होना चाहिए दोस्तों। ये सेक्शन 26 है रिजर्व bank ऑफ इंडिया को पावर करता है कि ऐसे जो अनक्लेम्ड डिपॉजिट है उसके संबंध में रूल कुछ या स्कीम बना सके। तो इसी के लिए दोस्तों इस एक्ट की पालना में, इस सेक्शन की पालना में एक स्कीम चलाई दोस्तों आरबीआई ने, जिसको कहते हैं DEEP scheme. DEEP scheme, deposit education DEEP scheme basically इसको 2014 में, 2014 में लेके आए थे, deposit education and awareness fund. तो अब देखो बात ये होगी, 10 साल तक कोई पैसा लेना नहीं गया तो उसको कहते हैं अनक्लेम्ड डिपॉजिट, ठीक है। अनक्लेम्ड डिपॉजिट के संबंध में आरबीआई को पावर दी गई है section 26 A banking regulation act 1949 के तहत, कि उसके तहत वो कुछ नियम वगैरह बना सकता है। तो इस एक्ट का, इस सेक्शन का इस्तेमाल करते हुए आरबीआई ने एक स्कीम बनाई, deposit education and fund scheme 2014। इसमें क्या हुआ दोस्तों, इसमें क्या किया बेसिकली, जैसे bank में तो अकाउंट थे, सपोज करो bank वन होगा, ये bank टू है, इसमें कई ऐसा अनक्लेम्ड डिपॉजिट हो सकते हैं। तो इस स्कीम के तहत आरबीआई ने एक फंड बनाया, क्या किया, आरबीआई ने एक फंड बना दिया दोस्तों, जिसको कहा गया deep fund, deposit education and awareness fund करके बढ़ा दिया। अब और आदेश दिया कि जितने भी बैंकों के पास ऐसा अनक्लेम्ड डिपॉजिट है ना, वो इसको ट्रांसफर कर दो। 10 साल के होते ही टाइम अपने आप bank कानूनी रूप से बाध्य है, जो सेक्शन 26 ए के तहत बाध्य है कि bank क्या करेंगे उस अनक्लेम्ड डिपॉजिट को, आरबीआई का एक अकाउंट होता है deep account, deposit education and awareness fund, इसमें पैसा ट्रांसफर कर दो। साथ में जो पैसा ट्रांसफर किया उसकी लिस्ट अपनी वेबसाइट पर डाल दो, ताकि आम आदमी कोई देखना चाहे कि मेरा अकाउंट था नहीं था या उसका कोई अनक्लेम्ड डिपॉजिट था क्या, तो उसको यहाँ चेक कर सकता है। तो 10 साल के बाद bank को दो काम करने, सबसे पहला अपना पैसा कहाँ ट्रांसफर करना है, जो आरबीआई का अकाउंट है, आरबीआई का फंड है, डीप फंड, उसमें करना है। दूसरा उनकी लिस्ट कहाँ डालनी है, उनकी लिस्ट डालनी है अपनी वेबसाइट पर, ताकि कोई भी आम व्यक्ति उसको चेक कर सकता है। अब दोस्तों आरबीआई इस पैसे का क्या करेगा, इस डीप अकाउंट में सपोज करो अभी लेटेस्ट न्यूज क्या आई है, 48,000 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए हैं अब तक। इस पैसे का क्या करता है, तो इस पैसे को बैंकों में कई लोग हम लोग डिपॉजिट करते हैं पैसा, तो हमारा इंटरेस्ट होता है हम कि उसको जो डिपॉजिट किया उस पैसे को प्रोटेक्ट करें। तो डिपॉजिटर का जो इंटरेस्ट में है ना, डिपॉजिटर का इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए कई सारे प्रयास करता है इसके तहत। कैसे करता है, आपने इतने सारे न्यूज में ऐड देखते हैं, अपना ओटीपी किसी को नहीं बताओ नहीं तो आपका पैसा क्या हो जाएगा, फ्रॉड हो सकता है। तो ये सब ऐड के पैसे वगैरह कहाँ से आते हैं, तो डीप अकाउंट के माध्यम से आते हैं। कई सारे जन जागरूकता अभियान चलाता है, शिविर लगाता है गाँव में जा जाके आरबीआई, तो इस पैसे के माध्यम से ऐसे कई काम करता है। तो यहाँ तक बात समझ के हमारा पैसा डीप तक पहुंच गया। अब हम इसको स्लाइड के माध्यम से एक बार देखेंगे। सबसे पहले तो न्यूज, न्यूज देखो आप, न्यूज तो मैंने आपको एक बार दिखा दी थी, unclaimed deposit of rupee 48,000 crore transfer to DEP account. अब समझ गए ना आपको ट्रांसफर किया बैंकों ने। इसके बाद ये स्कीम है deposit education and awareness fund scheme, basically 2014 में ये इंप्लीमेंट हुई थी। इसके बाद मैंने इसको bank को बताया कि bank डिपॉजिट दो प्रकार के होते हैं, time deposit, demand deposit. Time deposit दो प्रकार, F D R R D, demand deposit का दो प्रकार, करंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट, दोनों को मिला के कहते हैं कासा। अगर आपने कभी न्यूज में पढ़ा हो कि bank का कासा घट गया बढ़ गया, तो वो यही होता है करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट में डिपॉजिट। इसके बाद अगर 2 साल तक अकाउंट आप एक्टिवेट नहीं कर रहे, नहीं चला रहे, ट्रांजेक्शन नहीं कर रहे, तो उसको क्या कर दिया जाएगा, उसको डोरमेंट कर दिया जाएगा। ठीक है बात यहाँ तक। इसके बाद मैंने बताया आपको अगर 10 साल तक भी कोई ट्रांजेक्शन ना हो तब फिर आरबीआई तो bank क्या करेंगे, उस पैसे को आरबीआई के डीप अकाउंट में जमा कर देंगे। ऐसी पावर कहाँ से मिलती है, तो आरबीआई को ऐसी पावर बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट जो 26 ए है उसके तहत मिलती है। उसी जो सेक्शन की पावर का इस्तेमाल करके स्कीम बनाई, डेप स्कीम 2014। ठीक है, ये डीप स्कीम यहाँ तक हम पहुंच गए आराम से, आप देख सकते हैं। अब मेन जो मुद्दा ये होता है दोस्तों, क्या ये पैसा 10 साल तक मैं भूल गया था, मेरा पैसा बैंकों ने कहा आरबीआई को ट्रांसफर कर दिया, तो क्या ये पैसा मैं वापस रिकवर कर सकता हूँ? सपोज करो 20 साल बाद मुझे अचानक से नींद से जगा मैं, या फिर मैं पुरानी दिवाली की सफाई कर रहा था, उसमें डायरी निकली बहुत पुरानी, 20 साल पुरानी, तो बैंक डायरी में मेरे अकाउंट में कुछ पैसे दिख रहे थे, या फिर किसी की मेरे किसी की फोर फादर्स की किसी की डेथ हुई थी, वो उसके बाद मुझे पता नहीं चला कि उनका बैंक अकाउंट कहाँ था, कहाँ पैसे जमा थे, तो क्या मैं 20 साल बाद, 30 साल बाद, 40 साल बाद भी क्लेम कर सकता हूँ क्या? तो दोस्तों बिल्कुल कर सकते हो। इस जब तक भी पैसा विड्रॉ नहीं करो तब तक वो पैसा आप ही का है। किसी की डेथ होगी तो उसके बाद जो लीगल हेयर है, जो उसका उत्तराधिकारी है, उसका वो पैसा है। अगर किसी की डेथ होगी तो अपना वो लीगल हेयर सर्टिफिकेट बैंक में ले जाके पैसा क्लेम कर सकता है। तो 10 साल बाद भी पैसा आपका पैसा सेव हो दोस्तों, कोई लिमिट नहीं है, कोई लिमिट नहीं। 10 साल, 20 साल, 40 साल, 50 साल बाद, 80 साल बाद भी अगर आपको नींद से जाग रहे हो कि मेरे अकाउंट में ऐसा पैसा था, तो आप उस अनक्लेम डिपॉजिट को वापस रिकवरी का रिट्रीव कर सकते हो दोस्तों। उसके लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा? बैंक ब्रांच में जाना पड़ेगा, बैंक ब्रांच में जाना पड़ेगा और वहाँ एप्लीकेशन लगानी पड़ेगी। फिर उसके बाद वो बैंक वाले दोबारा जैसे भी अपनी प्रोसेस होती है वो प्रोसेस करेंगे और आपका पैसा आपके खाते में वापस आ जाएगा। लेकिन दोस्तों ये प्रक्रिया बहुत लंबी है। और फिर सपोज करो किसी एक आदमी के 5-6 बैंक अकाउंट थे, तो 5-6 बैंक अकाउंट का हर बैंक में अलग अलग जाना पड़ेगा, धक्के खाने पड़ेंगे, बहुत परेशान होना पड़ेगा। तो फिर इससे परेशान हो गए, फाइनली इसका समाधान कैसे निकले? तो अप्रैल 2023 में, अप्रैल 2023 में आरबीआई ने घोषणा करी क्या कि एक सेंट्रलाइज पोर्टल बनाएंगे, एक सेंट्रलाइज पोर्टल बनाएंगे, पोर्टल मतलब वेबसाइट टाइप की बनाएंगे। जैसे सपोज करो ये आरबीआई ने एक पोर्टल बना दिया, ठीक है, जितने भी बैंक थे सारे बैंक को यहाँ कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब आपको कुछ नहीं करना, आपको 1 पॉइंट है, सपोज करो ए है, 20 साल बाद इसको याद आएगा कि मेरे 5 बैंकों में मेरे ऐसा अनक्लेम डिपॉजिट था, सीधा ये इस पर क्या करेगा, इस पोर्टल पे अपने डॉक्यूमेंट अपलोड कर देगा। क्या करेगा, डॉक्यूमेंट अपलोड कर देगा और यहाँ से ये जो संबंधित बैंक के पास में ये उसके डॉक्यूमेंट चल जाएंगे, वो अपने कार्रवाई करके इसके जो भी बैंक का अकाउंट चाहता है पैसे मंगाना, उस पैसे में उस अकाउंट में पैसा जमा हो जाएगा। तो बताओ ये मजा आएगा नहीं आएगा? तो एकदम ईजी प्रोसेस हो जाएगी, सिंपल एक जगह जाना, एक पोर्टल पर लॉगिन करना है और वहां पे अपने डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। कोई ब्रांच में नहीं जाना, अलग अलग ब्रांच में नहीं जाना, 10 बैंक में आपके अकाउंट है 10 में नहीं जाना, एक जगह सेंट्रलाइज पोर्टल पर जाना है। इस पर काम चल रहा है अभी के डेट में, तो इसका शायद मेरे सामने अनाउंसमेंट उद्घाटन नहीं हुआ, लेकिन जल्दी इसका काम खत्म हो जाएगा, ऐसा अप्रैल 2023 में घोषणा करी थी। और इसके अलावा क्या प्रयास कर रहा है ये देख सकते हैं, can deposit claim back their deposit, बिल्कुल कर सकते हैं, कोई टाइम लिमिट नहीं, 20 साल 40 साल बाद। पर जो क्या होता है प्रोसेस बहुत लेंथी है, हर हर बैंक की वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, ब्रांच पर जाना पड़ेगा, बहुत लंबी प्रक्रिया होती है। तो अप्रैल 2023 में क्या किया आरबीआई ने, अनाउंस किया कि हम एक सेंट्रलाइज वेब पोर्टल बनाएंगे जिससे क्या हो एक ही जगह पर सब तरह से क्लेम कर सकते हो। तो यहां तक तो बात ठीक है। इसके बाद और आरबीआई ने क्या क्या प्रयास किया जो अनक्लेम्ड डिपॉजिट को लौटाने का, तो दोस्तों जून 2023 में एक अभियान चलाया था, कैंपेन चलाया था, बेसिकली 100 day 100 page, 100 days 100 page, आरबीआई ने एक अभियान चलाया हंड्रेड डेज हंड्रेड पेज, एक कैंपेन के रूप में चलाया था दोस्तों जून 2023 में। इसमें कहा कि भाई अगले हंड्रेड दिन में, सपोज को एक डिस्ट्रिक्ट है, ये हमारा जयपुर डिस्ट्रिक्ट है, तो जयपुर डिस्ट्रिक्ट में कई सारी bank होगी, तो सपोज को जयपुर डिस्ट्रिक्ट में एक bank है एसबीआई, तो आपको क्या करना है, इस स्टेट bank ऑफ इंडिया को अगले जो नेक्स्ट सौ डे में है ना, इस जिले में जो टॉप सौ अनक्लेम्ड डिपॉजिट अकाउंट है जिनमें सबसे ज्यादा पैसा जमा है, वैसों को सर्च करना है, ट्रैक करना है। क्या करना है, टॉप हंड्रेड अकाउंट को ट्रैक करना है, उनके घर पर जाना है, एड्रेस चेक करके घर पर पहुंचना है, और अड़ोस पड़ोस में पूछ सकते हैं, रिश्तेदारों से पूछ सकते हैं, सर्च करना है और पैसा ट्रांसफर करना है। तो अगर सभी bank ऐसा करेंगे अपने अपने जिले में सौ सौ अकाउंट ढूंढेंगे तो पूरे इंडिया में कितने बड़े अमाउंट हो जाएंगे जिनका पैसा वापस रिक्लेम हो जाएगा। तो आरबीआई ने ये ऐसा कैंपेन लॉन्च करके जिनका पैसा वापस था, जिनका पैसा था, जो उसके ओनर थे पैसे के, उसको वापस लौटाने का प्रयास कर रहा है। अब कितना सफल हुआ नहीं हुआ ये तो अलग बात है। तो दोस्तों जो आज की हमारी न्यूज़ थी, आज का जो हमारा कंसेप्ट था वो यही समाप्त होता है। जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए thank you, जय हिंद।